नमस्कार जेहन मैं रंजी चवान आप देख रहें ओनली नीज नैसान इधर दुनिया की निगाएं भार पर थी उधर अमेरिका ने चीन को तहला दिया चीन में अपने बम और सब बिमानों से पूरे चीन के परकच्च वड़ा दिये आखिर भारत की कूट निती ने दिखा द दिखा दिया है चीन को उसकी आवकात और भारी पड़ गई है उसे भारत से दुस्मनी बदा दे आपको चीन और भारत दोनों आपस में इस समय भीड़े हुए हैं जंग का महाल है लेकिन किसी नहीं सोचा होगा कि दोनों के बीच में तीसरा देश जिसका नाम है अमेरिका वह बड़ा कांड कर जाएगा और उसने कर भी दिया है कि अमेरिका के बम और सक्विमानों ने चीन को चारों तरफ से घेड़ लिया है लेकिन उसके जबाब में चीन भी चीन भी पलट वार कर बैठा है चलिए पहले इस पूरी खबर पर नज़र डालते हैं फिर आपको दि दचली चीन सागर में अमेरिका और चीन के बीच लगातार तनाव बढ़ता जा रहा है तैवान की सीमा के पास उड़ रहे एक अमेरिकी बिमान को चीन ने धंकी देकर खदेड दिया उधर गुसाय अमेरिका नहीं इस इलाके में अपने सबसे सकतिसाली एरक्राफ्ट स्टे अमेरिकी बिमान चीनी वाईव चेतर के नजदीक पहुँच गया था इसके बाद चीनी नेवल एर फोर्स ने अमेरिका बिमान को वाइर्लेस के जरिये चतावनी देकर दूर खदेड दिया इस बीबाचीत का आडियो भी जारी किया गया यहां दच्छडी चीन सागर पर ने वाईलेस मैसेज में का है कि यह चाइना नेवल एर फोर्स ऑन गार्ड है आप चीनी एर डोमेन को छूरे हैं आप अपना रास्ता बदल लें नहीं तो आपको रोका जाएगा हलाकि यह इस पस्ट नहीं हो सका कि चीन ने किस तरह से अमेरिका के जहाजों को चतावनी जा प्रिजिक बॉंबर को इस इलाके पर गस्ट के लिए भेज दिया है इस विमान ने यूएस रोनार्ड रिगन एरक्राफ्ट के साथ मिलकर चीन के नजदेकी फिलिपिन सागर और साउच चाइना सी में गस्ट लगाई इस विमान के साथ अमेरिका का पूरा जंगी जहाजों का बेड़ा उड़ रहा था माना जा रहा है कि चीन की चताउनी के बाद अमेरिका ने यहां पर सक्ति प्रदर्शन सुरू कर दिया है तनाव पढ़ने के आसार सुरू हो गए हैं गौरतरावे की इस इलाके में बीते एक महीने से अमेरिकी बिमान पर लगातार गस्त लगा रहा है जिसमें टोही, बॉंबर, इंटर्सेप्टर, एरक्राफ्ट भी सामिल है यह बिमान अक्सर ताइवान की सीमा के पास से गुजरते हैं यह बिमान इधन को लेका ताइवान में लैंड भी करते हैं वहीं चीन बार बार इसे लेकर अमेरिका और ताइवान को चदाउन हाली में अमेरिका और चीन ने एक समय दच्षडी चीन सागर में युद्धा ब्यास सुरू कर दिया इसके बाद चीन ने अमेरिका को मिसाइल हमले की धंकी दे डाली दोनों देश एक दूसरे के सामने हैं युद्धा ब्यास कर रहे हैं लगातार बंबारी कर रहे हैं एक द हिंदुस्तान और चीन भीड़ेंगे लेकिन इधर हिंदुस्तान के मित्र देश अमेरिका ने बड़ा कांड कर दिया अब चीन चाहकर भी हिंदुस्तान से जंग नहीं ड़ा सकता क्योंकि वह एक साथ दो महासक अमेरिका ने चीन पर जो बंबारी की है जो बंबार सक विमानो मता है कोई चीन की दरजीयां उड़ा शकते हैं। महासकती बनने का सपना अब सपना 흰ह गया कशने हिंदूस्तान को चिड़ कर उसने पुरी दुनिया को अपना दिश्मन बना लिया है तो बड़ी खासियत यह है कि आज चीन के मामले में उसका सबसे बड़ा हमदर्द दोस पाकिस्तान में कुछ नहीं बोल रहा है जानता है कि चीन तो एक दो दिन चार दिन दस दिन जंग रड़ सकता है अगर अमेरिका लपेटे मागत अमेरिका की आउकात नहीं कि वह एक दिन भी भारत अमेरिका जैसे पाकिस्तान की हिम्मत नहीं कि वह एक दिन भी भारत और अमेरिका जैसे देशों के सामने एक दिन भी टिक सकेँ तब समख सकते हैं कि भारत अब वो महासकती है भारत के अंदर वो अपार छमता है कि वो दुनिया किसी भी देश को डेहरा सकता है क्योंकि उसके पास आद दुनिया के सबसे बड़े ताकत वर देश अमेरिका का साथ है रूस का साथ है फ्रांस का साथ है इसराइल का साथ है और ये वो देश हैं जो अपने आप में दुनिया की बड़ी महासकती है अब रही बाद चीन की रही बाद नेपाल की रही बाद पाकिस्तान की तो इनसे तो हिंदुस्तान ही लड़ने में सच्छम है नेपाल जिस प्रकार से चीन के हाथों कटपटली बना हुआ है दरसल चीन चाहता है कि वो छोटे मोटे देशों को आगे करकर अपना उल्लू सिधा करे वो नेपाल को बढ़काता है कभी मियमार को भड़काता है कभी सीलंगों को भड़काता है कभी पाकिस्तान तो उसका गुलाम है ही है इन चोटे मोटे देशों को भड़का कर वो अपना उल्लू सिधा करना चाहता है लेकिन वो बात भूल गया है कि भारत इन चोटी मूटे देशों के चक्रम पढ़ने वाला नहीं है भारत तो सीधा बड़ी मौसली का सिकार करता है जैसे की चीन भारत ने समय सीधा चीन पर सिकंजा कसन शुरू कर दिया है और जब चीन पर सिकंजा कसा जाएगा चीन सरेंडर होगा तो च्छूटी मुटी दिस अपने आप सरेंडर हो जाएंगे और इसलिए चीन को चारो तरफ से घेर लिया गया है बस ट्रिगर दमाने की देरी है जैसे ट्रिगर दबेगा चीन धलाम से तबाह बजाएगा क्योंकि अभी अभी भी वक्त है गर चीन समल जाए या अपने आपको सरेंडर कर दे तो सैथ उसकी जान बच जाए लेकर अगर उसने सरेंडर नहीं किया तो जिस प्रकार से अमेरिका के जंगी जहाज साउच चाइना सी में उडान भर रहे हैं उसकी इसकी रूर्स के भी बिमान हवा में मंडरार है ब्रिटेन के भी जंगी जहाज हवा में है उदर इजराएल के dosocyanic चीन के सामने यो दभ्यास कर रहे हैं अब ये सब कुछ कोई खेल नहीं है कोई खिलोना नहीं है बलगी ये सब कुछ हो रहा है सिर्फ चीन के कह सकते हैं विश्तारवादी नीती को रोकने के लिए उसको उसकी जगा दिखाने के लिए उसको उसकी आउका दिखाने के लिए और हिंदुस्तान से पंगा मोल लेने का उसको करारा जबाब देने के लिए तो आप क्या रहा रहते हैं आप कमेंट बॉक्स में दिखाए बताइए कमेंट बॉक्स में कि आज जो कुछ हुआ वह किसकी वजिस हुआ है कि कभी चीन इतना सरेंडर हुआ कि कभी आज से पहले चीन पर इतने देशों मिला रहें इसके पीछे की वज़ा है हिंदुस्तान का वर्चस हिंदुस्तान का वजूद आज दुनिया में सरचड़ कर बोल रहा है जिसके पीछे की वज़ा नेंडर मोदी हैं आप अपनी राज जरूर दें कमेंट बाउक्स में बहुत-बहुत धन्यवाद वनली न्यूज ग्रूप में आप सभी का यह जो हम एक कंपेनिंग लेका हैं इस कंपेनिंग में इस पांच अगस्त को हम सब मनाएंगे दिवाली क्योंकि जस प्रकार से भगवान राम को है जो हमारे पूरे 130 कोर्ड देश्पासियों के इस्ट दे होता है जिया साथ 130 कोर्ड देश्पासियों में पता है 110 कोर्ड हिंदू है लेकिन सबके इस्ट देव भगवान स्री राम है यह चाहे कोई माने या ना माने 110 कोर्ड तो मानते हैं तो इस पांच अगस्त को भगवान राम के जन भूम पर वहाँ पर होगा स्री रान न्यास और अधान मंत्री मोदी उसका सिलानास करेंगे तो इस पांच अगस्त को हम सबको मनानी है दिवाली जहां आपकी बार भगवान राम का अगमन उनके रियल लाइफ में तो 14 वर्स में हुआ था लेकिन साइकलो साइकलो सदियों लग गई और भगवान राम वापस आ रहे हैं इ हर घर में दिवाली मनाएंगे हर घर में पटाके भूटेंगे और हर घर में दीपक जलेंगे लडिया सजा दिजे पुरे देश को सजा दिजे घर को सजाईए हम चाप से अग्रह करते हैं अन्रोध करते हैं कि इस पांच अगस्त को हर घर में दिवाली मननी चाहिए इस जो प्रतीक है भगवान स्री राम 130 करोड़े सुबासियों में हर कोई का कहीं न कहीं पजो उनका आज अस्थित्व है भगवान स्री राम के नाम की वज़े से हैं चाहे हो किसी जाति धर्म से हो तो चलिए आप इस वीडियो को शेर करिए बहुत-बहुत धन्यवाद